हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं income tax. Income tax के अंदर अभी हमारा चैप्टर चल रहा है Income from Salaries, और उसके अंदर हम retirement, Income from Salaries के अंदर भी retirement वाला टॉपिक कर रहे हैं। यानी कि जब कोई एम्प्लॉय रिटायर हो जाता है तो एम्प्लॉयर की ओर से या किसी इन्वेस्टमेंट की वजह से जो उसे ग्रेचुइटी मिलती है, जो उसे पेंशन मिलती है, जो उसे provident fund मिलता है, है ना, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उस केस में वो चीज़ें कितनी टैक्सेबल है, कितनी एग्जम्प्ट है। तो ग्रेचुइटी एंड पेंशन वाला मामला हमने कर लिया था। अभी आज हम करने वाले हैं provident fund, contribution to provident fund. Contribution का मतलब होता है अंशदान, और किसमें, provident fund के अंदर अंशदान। सबसे पहले समझते हैं provident fund है क्या, फिर हम ये भी समझेंगे कि provident fund बहुत टाइप के होते हैं। तो provident fund सिंपली है, जब एम्प्लॉय जो होता है वो जॉब कर रहा होता है तो वो अपनी हर मंथ की salary में से कुछ पैसा उस provident fund के अंदर डाल देता है, जिसको पीएफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं provident fund को? पीएफ, है ना, आपने सुना होगा पीएफ ऑफिस के बारे में, है ना। तो ऐसा हर महीने चलता, हर महीने की salary में से कुछ उसकी salary पीएफ में जमा होती है, बाकी उसको मिलती है। और पीएफ में उस एम्प्लॉय की salary तो जमा हो ही रही है हर महीने, इसके अलावा एम्प्लॉयर यानी कि जो बॉस या कंपनी या गवर्नमेंट, वो भी कुछ हिस्सा अपनी ओर से उस पीएफ में डालते हैं, एम्प्लॉय के पीएफ में। तो इस तरीके से दो तरीके से उस पीएफ के अंदर दो जगह से पैसा आ रहा है, एक एम्प्लॉय की salary का एक हिस्सा, तो छोटा सा पार्ट, कुछ परसेंटेज, और कुछ एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूशन कर रहा है, तो दो जने कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, तब जाके उसका जो वो पीएफ है वो धीरे धीरे बढ़ने लग जाता है और उसके ऊपर जो इंटरेस्ट मिलता है वो भी वापस उसी में जमा होता रहता है। और एंड में जब एम्प्लॉय रिटायर हो जाता है या वो उसकी डेथ हो जाती है किसी वजह से, तो उसकी फैमिली को उस पीएफ का पैसा विथ इंटरेस्ट मिल जाता है, और अगर एम्प्लॉय रिटायर हो जाता है तो उसको खुद को मिल जाता है। अब यहाँ हम समझने वाले हैं कि ये पीएफ कितने टाइप के होते हैं और इसके ऊपर टैक्सेबिलिटी क्या है और एग्जम्पशंस कितनी कितनी है। तो सबसे पहले देखिए पीएफ है यहाँ पर आपके पास फाइव टाइम की, पांच तरीके की। सबसे फर्स्ट आपको दिख रहा होगा, है ना, अच्छे से दिख रहा होगा, वरना जूम कर लेना। फर्स्ट, सबसे फर्स्ट आता है statuory provident fund, वैधानिक provident fund बोलते हैं, कोष बोलते हैं हिंदी में इसको, और इसकी जो शॉर्ट फॉर्म है वो हो जाती है एसपीएफ, है ना, statuory provident fund. ये अधिकतर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज वगैरह होती है ना, सरकार होती है, चाहे वो हाँ, बोलते हैं अर्ध सरकार या पूरी तरीके से गवर्नमेंट, है ना, तो वो जो होती है वो अपने एम्प्लॉयज के बनाती है। फिर एक आता है Rcognised provident fund, इसको आरपीएफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आरपीएफ शॉर्ट में, है ना, Rcognised provident fund, यानी कि रिकॉग्नाइज मतलब स्वीकृति ले रखी है, है ना। किससे स्वीकृति ले रखी होती है इसने?
आरपीएफ ने। किसने, किससे रिकॉग्नाइज करवाते हैं ये वाला Provident fund? ये जो अप्रूवल दे रखी होती है वो दे रखी होती है कमिश्नर ने। किसके कमिश्नर ने? ये अपने जो Income Tax के कमिश्नर होते हैं वो इस स्कीम को अप्रूव कर देते हैं, तो ये Rcognised provident fund बन जाता है। फिर एक होता है Unrecognised provident fund, इसको आप UPF Unrecognised provident fund भी बोल सकते हैं, यूआरपीएफ भी बोलते हैं, Unrecognised provident fund, ठीक है, या यूपीएफ भी बोल सकते हैं। ये मतलब Income Tax डिपार्टमेंट के जो कमिश्नर वगैरह होता है उन्होंने इस स्कीम को अप्रूव नहीं किया है, ठीक है, तो ये अप्रूव्ड नहीं है, बस Provident fund है। एक आता है अप्रूव्ड Superannuation fund, तो ये अप्रूव्ड है तो इसको हम शॉर्ट में बोलते हैं ASP, ASF, approved Superannuation fund. एक होता है Public Provident fund, पीपीएफ, ठीक है, ये पब्लिक के लिए होता है, इसमें एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन नहीं करता है, ठीक, ओके। अब आ जाते हैं हम इन फंड्स के बारे में कि इनमें क्या-क्या टैक्सेबिलिटी है, कितना एग्जम्पशंस हैं, वो देखते हैं। तो ये फर्स्ट कॉलम मैं पर्टिकुलर का बना देता हूँ, ठीक है, ये आपके फंड हो गए। तो सबसे पहले बात करते हैं एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन। एम्प्लॉय मतलब कर्मचारी, तो जो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करता है, कंट्रीब्यूशन मतलब अंशदान, अपनी salary में से हर बार अंशदान करेगा ना, तो वो कौन से फंड के अंदर टैक्सेबल है और कौन से फंड के अंदर टैक्सेबल नहीं है। तो सबसे पहले देखिए, एम्प्लॉय अगर कंट्रीब्यूशन करता है तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाला पकड़ लेते हैं, statuory provident fund एसपीएफ। तो एसपीएफ जो है वो बोलता है कि एम्प्लॉय ने अगर कंट्रीब्यूशन किया है तो वो पूरी तरीके से क्या है, एग्जम्प्ट, यानी कि कर मुक्त है, उसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। ओके, सेकंड आता है अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करे तो इसके अंदर, तो सेकंड कॉलम हम कर लेते हैं एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन। अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करता है तो भी इसके अंदर पूरी तरीके से है एग्जम्प्ट। कौन सा? एसपीएफ। चाहे एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करे तो एग्जम्प्ट, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करे, बॉस करे, कंपनी करे तो भी एग्जम्प्ट होता है। फिर आता है भैया ये Provident fund में जो एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर ने पैसा डाला है उसके ऊपर क्या मिलेगा? Interest, interest on provident fund. तो वो जो इंटरेस्ट मिलता है क्या वो भी इनके लिए इनकम है ना एम्प्लॉय के लिए, तो क्या उसके ऊपर टैक्स लगेगा? नहीं। अगर एसपीएफ में पैसा है statuory provident fund के अंदर तो उस इंटरेस्ट के ऊपर भी पैसा जो है आपका टैक्स नहीं लगेगा, वो इंटरेस्ट भी पूरी तरीके से एग्जम्प्ट होगा। डिडक्शन मिलती है इन प्रोविडेंट फंड्स की, डिडक्शन मिलती है अंडर सेक्शन एटीसी के अंदर, एलआईसी की मिलती है ना, वहाँ इसकी भी मिलती है। तो यहाँ पर बिल्कुल डिडक्शन अवेलेबल होती है और एम्प्लॉय के लिए डिडक्शन अवेलेबल है, यानी कि, और ये डिडक्शन होती है one lakh fifty thousand up to एक लाख पचास हज़ार रुपये तक डिडक्शन होती है और वो अवेलेबल है। फिर लास्ट पॉइंट ये बोलता है कि जब एम्प्लॉय रिटायर होगा या उसकी डेथ हो जाएगी तो उसकी फैमिली मेम्बर को जो पैसा जमा कराया है एसपीएफ में एम्प्लॉय ने, एम्प्लॉयर ने और वो इंटरेस्ट, वो सब एक साथ जब मिलेगा तो उस लमसम अमाउंट पर, है ना, लमसम अमाउंट रिसीव्ड जब होगा तो उसके ऊपर क्या टैक्स लगेगा? उस टाइम लगेगा जब एक साथ 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख रुपए मिलेंगे तो बोलेंगे नहीं, उस पर भी नहीं लगेगा, वो भी क्या होगा, एग्जम्प्ट। तो देखा आपने कितने हो गए। तो इस केस में एसपीएफ में एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करे तो एग्जम्प्ट, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करे तो एग्जम्प्ट, इंटरेस्ट जो मिल रहा है एग्जम्प्ट, डिडक्शन भी मिलेगी एक लाख पचास हजार तक पर हर साल, और लमसम अमाउंट रिसीव्ड होता है तो वो भी क्या है, एग्जम्प्ट। ओके ठीक, तो ये हो गया आपका। और इसको मैं अच्छे से ऐसे लाइंस ड्रॉ कर लेता हूँ ताकि हम आगे वाले भी अच्छे से देख सके। ठीक है, ये अगर टेबल याद कर ली ना तो इन Provident fund के ऊपर अगर क्वेश्चन आएगा ना तो आप उसका अच्छे से आंसर कर पाएंगे, और ये हर जगह आएगा, बड़े क्वेश्चंस के अंदर भी इनमें से पॉइंट आ सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका Rcognised provident fund. इसमें एम्प्लॉय अगर कंट्रीब्यूशन करता है तो वो है एग्जम्प्ट। ओके, इसमें अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करता है, एम्प्लॉयर तो है बिल्कुल एग्जम्प्ट है। अच्छा, कहां तक? Up to 12% of employee salary. क्या मतलब हुआ इसका? मान लेते हैं एम्प्लॉय की सैलरी है, अगर मंथली बोलूं तो एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए का बारह परसेंट कितना हो गया, बारह हजार। तो बारह हजार बॉस डाल सकता है इस फंड के अंदर, बारह हजार तक एग्जम्प्ट है, बारह परसेंट तक एग्जम्प्ट है। उसने पंद्रह हजार डाल दिए तो तीन हजार टैक्सेबल हो जाएंगे। तो एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूशन करता है वो तो पूरा एग्जम्प्ट है, लेकिन एम्प्लॉयर जो कंट्रीब्यूशन करता है वो ट्वेल्व परसेंट तक एग्जम्प्ट है एम्प्लॉय की सैलरी का। उसके बाद उसके ज़्यादा करेगा तो फिर वो टैक्सेबल हो जाएगा। और अगर इंटरेस्ट वगैरह मिलता है तो, तो इंटरेस्ट भी एग्जम्प्ट है, एग्जम्प्ट बिल्कुल इंटरेस्ट मिलेगा अगर इसके ऊपर तो एग्जम्प्ट है अप टू 9.5%। अगर इंटरेस्ट साढ़े नौ परसेंट तक मिल रहा है तो एग्जम्प्ट है, साढ़े नौ से ज़्यादा मिलेगा तो टैक्सेबल हो जाएगा। ओके ठीक। नेक्स्ट, डिडक्शन अवेलेबल है कि नहीं है? बिल्कुल अवेलेबल है, यहाँ पर एटीसी के अंदर इसमें डिडक्शन अवेलेबल है। ओके, लमसम अमाउंट जो मिलेगा उसका क्या करना है, वो एग्जम्प्ट है पूरा का पूरा।
तो ये हो गया आपका आरपीएफ। अब आ जाते हैं हम Unrecognised provident fund यूआरपीएफ में। यूआरपीएफ में अगर एम्प्लॉय कोई कंट्रीब्यूशन करता है तो एग्जम्प्ट है, यस, ठीक है। हाँ, वो एक तरीके से टैक्सेबल भी होगा क्योंकि डिडक्शन मिलेगी नहीं, एटीसी के अंदर इसकी डिडक्शन नहीं मिलेगी। देखो मैं बताता हूं आपको कैसे। ओके, अब आता है एम्प्लॉयर अगर कंट्रीब्यूशन करे तो क्या होगा। एम्प्लॉयर अगर कंट्रीब्यूशन करता है तो वो भी क्या है, एग्जम्प्ट, ठीक है। इंटरेस्ट जो मिलता है, क्या मिलता है, इंटरेस्ट, वो क्या है, इंटरेस्ट मिलेगा, वो भी एग्जम्प्ट। और मजे आ गए इसके, तो सब एग्जम्प्ट हो रहा है। Unrecognised provident fund है तो भी नहीं। एक चीज है यहां पर, जो डिडक्शन एटीसी के अंदर नॉट अवेलेबल, तो एग्जम्प्ट कहां हुआ, बाद में डिडक्शन तो मिल ही नहीं रही है। ओके, एटीसी में डिडक्शन नहीं मिलेगी और लमसम अमाउंट जो आएगा वो टैक्सेबल होगा। बाद में जो एक साथ पैसा मिलेगा यूआरपीएफ के अंदर, Unrecognised provident fund के अंदर ब्याज सहित, तो वो आपका टैक्सेबल होगा। अब वो टैक्सेबल कैसे होगा वो ध्यान से देखना, इधर इधर जूम करना थोड़ा सा, देखिए टैक्सेबल कैसे होगा। इसमें एक तो एम्प्लॉय ने कंट्रीब्यूशन कर रखा होता है, एक एम्प्लॉयर ने कर रखा होता है। जो एम्प्लॉय ने कंट्रीब्यूशन कर रखा होता है, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, वो तो एग्जम्प्ट है क्योंकि उसके ऊपर पहले ही टैक्स लग चुका है। और जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करता है, एम्प्लॉयर, वो हो जाएगा टैक्सेबल। वो क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन में उसका इंटरेस्ट भी आ गया, एम्प्लॉयर ने जो कंट्रीब्यूशन किया उसके ऊपर ब्याज मिला, वो भी टैक्सेबल हो जाएगा। कब? जब एक साथ पैसा मिलेगा तब, उससे पहले नहीं। ठीक, ओके, ये हो गया। अब आता है आपका अप्रूव्ड Superannuation fund यानी कि एएसएफ। इसमें बड़ा सिंपल है, सभी में एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करे एग्जम्प्ट, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करे एग्जम्प्ट, इंटरेस्ट मिलेगा एग्जम्प्ट, डिडक्शन एटीसी के अंदर अवेलेबल है और एक साथ पैसा मिलेगा एग्जम्प्ट। तो ये तो गजब ही है। अब आ जाते हैं हम Public Provident fund, है ना, Public Provident fund पीपीएफ। इसमें अगर एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करता है एग्जम्प्ट, ओके, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन कर ही नहीं सकता, नॉट कंट्रीब्यूटेड। देखो ये एक ऐसा Provident fund है जिसमें एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन कर ही नहीं सकता, तो not contributed by employer, okay, या नो कंट्रीब्यूशन। नेक्स्ट इंटरेस्ट मिलेगा एग्जम्प्ट। अच्छा, डिडक्शन इसके अंदर अवेलेबल होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल अवेलेबल होगी, एटीसी के अंदर डिडक्शन मिलेगी तब भी तो पब्लिक पैसा डालेगी, और लमसम अमाउंट जो मिलेगा वो एग्जम्प्ट।
मोटा मोटी देखेंगे आप सब जगह एग्जाम्प्ट ही है, कुछ चीज़ें हैं। एक तो सबसे पहले आरपीएफ के अंदर ये दो चीज़ें ध्यान रखना, अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करता है तो 12% salary तक एग्जाम्प्ट है और इंटरेस्ट साढ़े नौ परसेंट तक एग्जाम्प्ट है, ठीक है, ये आरपीएफ के अंदर हो गया। इसके अलावा एक और चीज़ है, यूआरपीएफ के अंदर डिडक्शन नहीं मिलती है और टैक्सेबिलिटी कब होती है, लमसम के टाइम। और पीपीएफ के अंदर जो है प्रोविडेंट, Public Provident fund के अंदर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन कर ही नहीं सकता, बाकी तो आप सब एक जैसा ही है। तो ये टेबल है, आप मैं हट जाता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इस वीडियो को पोज करके अच्छे से बना सकते हैं। ये टेबल याद हो गई ना तो आप थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी अच्छे से कर पाएंगे, छोटे-छोटे अगर क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में तो उनका आंसर भी कर पाएंगे, और जो बड़े क्वेश्चंस आते हैं salary वगैरह के चैप्टर के अंदर आ, या फिर टोटल इनकम के अंदर, और उसमें ऐसी कोई एग्जम्पशन वगैरह कंट्रीब्यूशन आरपीएफ provident fund के बारे में कुछ दिया हुआ है तो उसका आंसर आप बड़े आराम से कर पाएंगे। सो, आज के लिए इतना ही। आ, अगर ये वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं तो आपका सपोर्ट चाहिए हमें, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करने के लिए आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और कमेंट कर सकते हैं। शेयर ज़रूर करने, करें अपने फ्रेंड्स के साथ में ताकि उनको भी हेल्प मिलेगी। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.